सभी को एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने स्टडी मेंटर यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज हम एजुकेशन साइकोलॉजी पी.डी.पाठक द्वारा रचित जो पुस्तक है उसका चैप्टर नंबर थर्टी थ्री प्रस्तुत करने जा रहे हैं। इसका टाइटल है Social Learning Approach in the Classroom. सबसे पहले सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। आधुनिक युग में सीखने के अनेक सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं। उनमें से कौन कौन से हैं? उद्दीपन प्रतिक्रिया सिद्धांत जो थॉर्नडाइक द्वारा रचित है, और प्रबलन का सिद्धांत जो हल द्वारा प्रतिपादित है, और संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत जो पावलोव द्वारा प्रतिपादित है। तो ये आधुनिक युग में सीखने के सभी प्रमुख सिद्धांत माने जाते हैं। सीखने की परिभाषा करते हुए फ्रेंडसन ने लिखा है कि सीखना जो है वो अनुभव या फिर व्यवहार में परिवर्तन माना जाता है। शिक्षक सीखने की इस परिभाषा को मान्यता प्रदान करते हैं। अंत में वे सीखने के उपयुक्त सिद्धांतों की उपयोगिता को स्वीकार करते हैं, पर इनके संबंध में उनकी जो आपत्ति है वो ये है कि बालक जो है वो पशु नहीं है। सीखने के इन सिद्धांतों के द्वारा पशुओं के व्यवहार में तो परिवर्तन किया जा सकता है, पर बालकों के व्यवहार में रूपांतर किया जाना मतलब परिवर्तन किया जाना आवश्यक नहीं है। उदाहरण के रूप में हम देखें कि भूखे पशु को भोजन का प्रलोभन मतलब लालच देकर भूल भुलैया में बाईं ओर मुड़ना सिखाया जा सकता है, पर बालक या बालिका के लिए इस प्रकार का प्रलोभन या लालच निरर्थक सिद्ध हो सकता है कि उनको हम अपने अनुसार नहीं कर सकते। इसका कारण यह है कि पशुओं और बालकों की सीखने की विधियों एवं प्रयोगशाला और कक्षा के वातावरण में हमें पर्याप्त अंतर देखने को मिलता है। अतः शिक्षकों का तर्क है कि प्रयोगशाला के वातावरण में पशुओं पर प्रयोग करके प्रतिपादित किए जाने वाले सीखने के सिद्धांतों का कक्षा के वातावरण में बालकों के लिए अति अल्प महत्व का है। शिक्षकों के इस विचार से सहमत होकर रोटर महोदय ने उन्नीस सौ चौवन में अपनी पुस्तक Social Learning and Clinical साइकोलॉजी में सामाजिक अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। तो जो रोटर महोदय हैं, उन्होंने ये सामाजिक अधिगम का सिद्धांत जो था उसको निर्मित किया था। अब हम देखते हैं सामाजिक अधिगम का अर्थ क्या होता है। सामाजिक मनोविज्ञान का आधारभूत तथ्य यह है कि व्यक्ति एक दूसरे के संपर्क में आना चाहता है और एक दूसरे से दूर भी वो रहना चाहता है। दूसरे व्यक्तियों से संपर्क स्थापित करने की जो प्रवृत्ति है वो सार्वभौमिक मानी जाती है, क्योंकि संपर्क के द्वारा ही व्यक्ति की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, अन्यथा नहीं। इसको हम उदाहरण के रूप में समझें कि शिशु जो है भोजन, सुरक्षा, आराम आदि जो शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरों से वो संपर्क चाहता है। तो शिशु दूसरों से संपर्क क्यों चाहता है? भोजन, सुरक्षा व आराम जैसी चीज़ों के लिए। संपर्क स्थापित करने की ये जो प्रक्रिया है ये कुछ समय तक ना चलकर आजीवन चलती रहती है। बालक, किशोर और वयस्क के रूप में हम दूसरों से संपर्क स्थापित करते रहते हैं। हम अपने जीवन में दूसरों से न केवल संपर्क स्थापित करना सीखते हैं, बल्कि ये भी सीखते हैं कि दूसरों को सहयोग देकर और उनकी इच्छाओं की पूर्ति करके हम अपनी स्वयं की अनेक इच्छाओं और आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उनका सहयोग और सहायता प्राप्त कर सकते हैं। इतना ही नहीं, दूसरों के संपर्क में आकर हम अनेक नए अनुभव प्राप्त करते हैं और अनेक सी नई बातें हमें सीखते हैं, हमें नया ज्ञान प्राप्त होता है, जिसके फलस्वरूप हमारे व्यवहार में चेतन अथवा अचेतन रूप में परिवर्तन होता रहता है। इस प्रकार अधिगम जो है वो एक सामाजिक प्रक्रिया मानी जाती है। तो इस सभी का निष्कर्ष यही निकलता है कि अधिगम मतलब जो सीखना है वो एक प्रकार की सामाजिक प्रक्रिया है। मार्शल महोदय के अनुसार अधिगम जो है ये अनेक प्रकार का हो सकता है, जैसे मानसिक अधिगम, शारीरिक अधिगम, संवेगात्मक अधिगम और सामाजिक अधिगम। विस्तृत अर्थ में हम सभी सभी प्रकार का जो अधिगम है वो सामाजिक अधिगम ही होता है, क्योंकि सभी के कारण व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन होता है।
पर सामाजिक अधिगम अपनी एक विचित्र विशेषता के कारण सभी प्रकार के अधिगम से भिन्न माना जाता है। इस विशेषता को मार्शल महोदय ने अग्रलिखित शब्दों में प्रकट किया है। उन्होंने कहा कि सामाजिक अधिगम की एक विचित्र विशेषता ये भी है कि यद्यपि हम सारे समय इसकी प्रक्रिया में व्यस्त रहते हैं, पर हमको बहुधा इस बात का कोई भी ज्ञान नहीं होता है कि हम कुछ सीख रहे हैं। हम सामाजिक अधिगम के अर्थ को और अधिक स्पष्ट करने के लिए अलग अलग विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषा भी देखते हैं। लिंडग्रेन महोदय ने लिखा है कि सामाजिक अधिगम की जो प्रक्रिया है वो संपर्क के कारण ही शुरू होती है। अगर हम किसी से संपर्क नहीं बनाएँगे तो सामाजिक अधिगम की प्रक्रिया नहीं होगी। मार्शल महोदय ने कहा है कि सामाजिक अधिगम किसी चुनौती या फिर समस्या से शुरू होता है, जिसके लिए कोई तात्कालिक या फिर बना बनाया समाधान नहीं होता। तो जो सामाजिक अधिगम है वो किसी चुनौती या समस्या के द्वारा शुरू होता है, यह मार्शल महोदय ने माना है। जब तक कोई चुनौती या समस्या उत्पन्न नहीं होगी तब तक सामाजिक अधिगम नहीं होगा। फिर है कक्षा में सामाजिक अधिगम की क्या प्रक्रिया, क्या प्रोसेस होनी चाहिए, वो हम देख लेते हैं। मोटे तौर पर कक्षा में सामाजिक अधिगम की प्रक्रिया को इस प्रकार व्यक्त किया जा सकता है। कक्षा में बालक जो होता है वो समूह में होता है। ये बालक जो है ये विभिन्न प्रकार के होते हैं। कुछ बालक शिक्षण कार्य में सहयोग देते हैं, उनमें रुचि लेते हैं, शिक्षक की बातों को वो ध्यान से सुनते हैं और उसके प्रति वो भक्ति की भावना रखते हैं। इसके विपरीत कुछ बालक शिक्षण कार्य में सहयोग नहीं देते, उनमें रुचि भी नहीं लेते हैं, शिक्षक की बातों की ओर वो ध्यान से नहीं सुनते हैं कि शिक्षक उनको क्या कह रहे हैं और शिक्षक के प्रति वो किसी प्रकार की भक्ति भी नहीं रखते हैं। समूह में होने के कारण सभी बालक शिक्षक और उसके शिक्षण से कुछ न कुछ मात्रा में वो प्रभावित होते हैं, पर साथ ही उनमें अंतःक्रिया भी होती है। इस अंतःक्रिया के कारण ही वे एक दूसरे को अपने व्यवहार में उद्दीप्त करते हैं और होते हैं।
एवं इस प्रकार एक दूसरे के व्यवहार को वो प्रबल बनाते हैं। इन सब बातों से परिचित होने के कारण आधुनिक शिक्षक यह जानना चाहता है कि अधिगम की मात्रा मुख्यतः छात्रों की अंतःक्रिया द्वारा ही निश्चित होती है। कोलेस्निक महोदय के अनुसार आधुनिक शिक्षक यह जानता है कि जो अधिगम होता है उसकी मात्रा और गुण का निर्धारण बहुत अधिक सीमा तक छात्रों की अंतःक्रिया के द्वारा ही होता है। कक्षा की सामाजिक स्थिति में छात्रों की अंतःक्रिया के फलस्वरूप सामाजिक अधिगम की जो प्रक्रिया है वो निरंतर चलती रहती है, जिसके कारण बालक कुछ न कुछ अवश्य सीखते रहते हैं और उनके सामाजिक व्यवहार में परिवर्तन होता रहता है। इस प्रकार सामाजिक अधिगम में अंतःक्रिया का केंद्रीय स्थान माना जाता है। इसकी पुष्टि करते हुए व्हाइट महोदय ने लिखा है कि आधुनिक समय में अधिगम में अंतःक्रिया का केंद्रीय स्थान माना जाता है, जबकि छात्र जो है वो युग्मीय मतलब दो की स्थिति या फिर समूह में अपने व्यवहार से दूसरों को उद्दीप्त करता है, तब स्वयं उसका व्यवहार भी प्रबल बनता है। फिर हम देखते हैं कौन कौन से फैक्टर हैं जो सामाजिक अधिगम में हमें यूजफुल मतलब हेल्पफुल मतलब हमें सहायता देते हैं। वो कौन कौन से फैक्टर कौन कौन से कारक हैं। तो इसमें हम देखने वाले हैं, सबसे पहला है ध्यान, अटेंशन। सामाजिक अधिगम में सहायता देने वाला पहला जो कारक है वो ध्यान माना जाता है। शिक्षक जो है वो बालकों के प्रति साधारण से अधिक ध्यान देकर उनके व्यवहार में बदलाव कर सकता है। लिंग्रेन लिंग्रेन महोदय ने इसके संबंध में लिखा है कि इस बात की भविष्यवाणी की जा सकती है कि जो व्यक्ति दूसरों के व्यवहार में परिवर्तन करने की कोशिश करते हैं, वे उनके प्रति साधारण से अधिक ध्यान देकर सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इस भविष्यवाणी की पुष्टि प्रोफेसर एलन डी कॉल्विन के अनुसंधान द्वारा की गई है। उसने मनोविज्ञान की अपनी छात्राओं से उन बालिकाओं की ओर विशेष ध्यान देने और प्रशंसा करने के लिए कहा है जो नीले कपड़े पहने हुए थी। पहले दिन केवल 25 प्रतिशत बालिकाओं नीले कपड़े पहने हुए थी। पाँच दिन तक ध्यान दिए जाने पर और प्रशंसा किए जाने के बाद में हम क्या देखते हैं कि सैंतीस प्रतिशत बालिकाएँ जो है वो नीले कपड़ों में दिखाई देने लगी है। इस प्रकार उनका प्रतिशत बढ़ता जा रहा है। जब ध्यान और प्रशंसा के कार्य बंद कर दिए गए, तब नीले कपड़े पहनने वाली बालिकाओं की संख्या घटकर सत्ताईस प्रतिशत पर रह गई।
मतलब उनकी ओर हम ध्यान देंगे, उनकी प्रशंसा करेंगे, तभी उनकी संख्या बढ़ रही थी। उपयुक्त अनुसंधान के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि शिक्षक भी बालकों के प्रति साधारण से अधिक ध्यान देकर उनके व्यवहार में परिवर्तन, बदलाव कर सकता है, अर्थात उन्हें नई बात सरलता से वो सिखा सकता है। लिंडग्रेन महोदय ने इसके संबंध में कहा कि जब व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के विशेष ध्यान के पात्र बन जाते हैं, तब उनको अपने व्यवहार में परिवर्तन करने या सीखने के लिए प्रोत्साहित किया जा सकता है। फिर है अनुकरण। दूसरा कारक है अनुकरण। सामाजिक अधिगम में सहायता देने वाला दूसरा कारक अनुकरण माना जाता है। बालक दूसरे बालकों और व्यक्तियों के व्यवहार का अवलोकन और अनुकरण करके अनेक नई बातें वो सीखते हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है भाषा का सीखना। छोटे बच्चे शब्दों और वाक्यों द्वारा अपने भावों या विचारों को दूसरों व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों के बोलने का अनुकरण करके सीखते हैं। वाइट महोदय ने दूसरे व्यक्तियों के अंतर्गत शिक्षकों, वयस्कों, अभिभावकों और बालकों के साथियों को स्थान दिया है और इनको मॉडलों की संज्ञा दी है। बालकों को अपने जीवन में इन जीवित या फिर वास्तविक मॉडल जो हैं, इनके अलावा सांकेतिक जो मॉडल हैं, उनके भी दर्शन होते हैं, जैसे कि कहानी, चित्र, पुस्तक, फ़िल्म, सिनेमा, रेडियो और टेलीविज़न। वाइट महोदय का इसके संबंध में मत है कि आधुनिक अमेरिकी समाज में सिनेमा, टेलीविज़न और रेडियो जो है, ये बालकों के व्यवहार का निर्माण करने में सबसे महत्वपूर्ण या प्रभावपूर्ण मॉडल सिद्ध हो रहे हैं। बालकों के अनुकरणात्मक व्यवहार के संबंध में वाइट महोदय ने चार मुख्य बातें बताई हैं। वो चार मुख्य बातें कौन सी हैं? पहली है, बालक अपने उन साथियों को, उन साथियों का अधिक अनुकरण करते हैं, मतलब उनकी नकल करते हैं जो बार बार उनके सामने आते हैं। दूसरी बात है, बालक अपने साथियों के बजाय वयस्कों का अधिक अनुकरण करते हैं। पहले में तो वो बार बार उनके सामने आ रहे हैं, उन्हीं का अनुकरण हो रहा है। दूसरे में वयस्कों का अनुकरण हो रहा है। और तीसरी बात जो है, ये बालक बालिका, बालक बालिकाओं और बालिकाएँ बालिकाओं, बालक जो है वो बालकों और बालिकाएँ जो है वो बालिकाओं का अधिक अनुकरण करते हैं। मतलब जो बालक है वो तो बालकों का अनुकरण करेगा और जो बालिकाएँ हैं वो बालिकाओं का अनुकरण करती हैं। और चौथी जो बात है वो है निम्न मानसिक योग्यताओं के बालक जो है वो श्रेष्ठ मानसिक योग्यताओं के बालकों से अधिक अनुकरण कर सकते हैं। मतलब जो कमज़ोर हैं, निम्न मानसिक योग्यता वाले बालक हैं, वो अधिक अनुकरण करते हैं। उपयुक्त वर्णन के आधार पर हम यही कह सकते हैं कि विद्यालय और कक्षा में बालकों को उत्तम अनुकरण के लिए अधिक से अधिक अवसर मिलने चाहिए। यह तभी संभव हो पाएगा जब शिक्षक और छात्र जो हैं वो वांछनीय व्यवहार के आदर्श उनके समक्ष प्रस्तुत करें। साथ ही विद्यालय और उसके कक्षा में सांकेतिक मॉडलों की उपयुक्त व्यवस्था की जानी चाहिए। इनकी उपयोगिता बताते हुए बंदुरा महोदय व वाल्टर्स ने लिखा है कि मॉडल की वास्तविक या सांकेतिक रूप में व्यवस्था व्यवहार को संप्रेषित और नियंत्रित करने की अत्यधिक प्रभावपूर्ण विधि मानी जाती है। फिर तीसरा जो कारक है वो है एकरूपता। इस शब्द का जो सामान्य अर्थ है एकरूपता का, वो है कार्य, विचार, व्यवहार आदि में किसी दूसरे व्यक्ति के समान होना ही एकरूपता है। एकरूपता का आधार अनुकरण है और अनुकरण की प्रक्रिया ही एकरूपता को जन्म देती है। व्हाइट महोदय ने इसके संबंध में कहा है कि बालक और वयस्क द्वारा मॉडलों के अनुकरण का प्रत्यक्ष परिणाम एकरूपता की धारणा मानी जाती है। फिर एकरूपता के अर्थ को और अधिक स्पष्ट करने के लिए हम बंडूरा महोदय व वॉल्टर्स की परिभाषा देख लेते हैं। इन्होंने कहा कि एकरूपता जो है ये व्यक्ति की वो प्रवृत्ति है जिसके कारण वो जीवित या फिर सांकेतिक मॉडलों द्वारा व्यक्त किए जाने वाले कार्यों, अभिवृत्तियों या फिर संवेगात्मक प्रतिक्रियाओं को पुनः व्यक्त करता है। एकरूपता की उपयुक्त परिभाषा से सामाजिक अधिगम में इनकी उपयोगिता जो है वो प्रमाणिक हो जाती है। इसकी पुष्टि बंडूरा एंड वाल्टर्स महोदय ने अपने अध्ययनों के द्वारा की है। उनका कहना है कि एकरूपता सामाजिक अधिगम के तीन सामाजिक अधिगम में तीन प्रकार की सहायता कर सकती है। पहली किस प्रकार वो सहायता करती है कि जो निरीक्षण करता है, अर्थात बालकों को नए प्रकार का व्यवहार करने के लिए वो प्रोत्साहित कर सकते हैं। दूसरी सहायता है बालकों को उस बालकों के उस व्यवहार को प्रबल बनाया जा सकता है जो उन बालकों में विद्यमान रहते हैं। और तीसरी जो सहायता है वो है बालकों में पाए जाने वाले व्यवहार को रोका जा सकता है। उपयुक्त अध्ययनों के आधार पर हम यही कह सकते हैं कि सामाजिक अधिगम में एकरूपता जो है वो बहुत सहायक सिद्ध हो सकती है। इसका प्रयोग करके बालकों के कार्यों, विचारों, अभिवृत्तियों, व्यवहार के प्रतिमानों आदि में वांछनीय परिवर्तन किए जा सकते हैं। मुशेल, कोगर व केगन महोदय ने इसके संबंध में ठीक ही कहा है। इन्होंने क्या कहा है कि एकरूपता उस प्रक्रिया का उल्लेख करती है जिसके कारण बालक इस प्रकार सोचने, अनुभव करने और व्यवहार करने लगता है, मानो उसमें किसी दूसरे व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह की विशेषताएँ आती हैं। फिर है मॉडल की विशेषताएँ। ये अगला कारक है। सामाजिक अधिगम में सहायता देने वाला जो चौथा कारक माना जाता है वो है मॉडल की विशेषताएँ। इसके संदर्भ में व्हाइट महोदय ने लिखा है कि मॉडल का अवलोकन करके सीखना सुविधाजनक प्रतीत होता है। मॉडल की सामाजिक विशेषताएँ जो हैं वो निरीक्षणकर्ता मतलब जो छात्र है उसके अनुकरणात्मक व्यवहार के सीखने को वो प्रभावित करती हैं। मर्सेल महोदय ने इसके संबंध में कहा है कि बालकों के मॉडलों के अंतर्गत वे व्यक्ति आते हैं जिनमें अधिक बुद्धि और अधिक योग्यता पाई जाती है, जिनकी सामाजिक स्थिति बहुत ही उच्च होती है और जिनके व्यवहार को सामाजिक स्वीकृति प्राप्त होती है। इन मॉडलों में शिक्षकों, अभिभावकों, अन्य वयस्कों और बालकों के साथियों को प्रमुख स्थान दिया गया है। इनमें प्रमुख स्थान शिक्षकों और अभिभावकों का माना जाता है। उनके व्यवहार का अवलोकन करके बालकों के लिए सीखने का कार्य सुगम हो जाता है। इसके अतिरिक्त जिस प्रकार की उनकी सामाजिक विशेषताएँ होती हैं, उसी प्रकार का व्यवहार बालकों के द्वारा सीखा जाता है। शिक्षकों और अभिभावकों की विभिन्न सामाजिक विशेषताओं का बालकों के व्यवहार पर विभिन्न प्रकार का प्रभाव पड़ता है। इसके संबंध में होम Pauline Sars, Bandura and Walters आदि अनेक मनोवैज्ञानिकों द्वारा अध्ययन किए गए हैं। अपने अध्ययनों के परिणाम स्वरूप वे जिन निष्कर्षों पर पहुँचे हैं, उनको व्हाइट ने निम्नलिखित प्रकार से अंकित किया है। वो क्या कहा है इन्होंने कि बालक उस शिक्षक के व्यवहार का विशेष रूप से अनुकरण करता है जिसका उनके भविष्य पर नियंत्रण होता है, इसके बजाय उस शिक्षक के व्यवहार का जिनका उनके भविष्य पर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं होता है। दूसरा बिंदु है, बालक उस शिक्षक के व्यवहार का विशेष रूप से अनुकरण करता है जो विद्यालय में स्थायी पद पर होता है, कि जो स्थायी शिक्षक है उसके व्यवहार का वो अनुकरण करता है, बजाय उस शिक्षक के व्यवहार का जो अस्थायी पद पर थोड़े समय के लिए कार्य करता है। तीसरा बिंदु है, जिन बालकों को अपने पिताओं और शिक्षकों का प्रेम प्राप्त होता है वे उनके व्यवहार का अनुकरण करके उनमें एकरूपता स्थापित कर लेते हैं। अगला बिंदु है, यदि बालक अपने शिक्षकों या अभिभावकों को नियम विरोधी कार्य करते हुए देखते हैं तो उनका अनुकरण करके वे भी वैसा ही करने लगते हैं। इसको हम उदाहरण के रूप में समझें कि यदि शिक्षक या अभिभावक जो है वो सड़क पर चलने के नियमों का पालन नहीं करते हैं तो बालक भी सड़क पर चलते समय सड़क के नियमों का पालन नहीं करेंगे। ऐसी स्थिति में बालक का तर्क तो यही होता है कि यदि मेरे माता-पिता ऐसा करते हैं तो मैं भी उन्हीं का बेटा हूँ, मैं भी वैसा ही करूँगा। अगला बिंदु है, यदि बालक अपने शिक्षकों या अभिभावकों को आक्रमणकारी व्यवहार करते हुए देखते हैं तो उनका अनुकरण करके वे बच्चे भी उसी प्रकार आक्रमणकारी व्यवहार करने लगते हैं। अगला बिंदु है, यदि मॉडल ने अपने परिश्रम या कार्यों के फलस्वरूप धन, ख्याति, प्रतिष्ठा, संपत्ति, सफलता, उपाधियां, उच्च स्थिति या फिर राजनीतिक शक्ति प्राप्त की है और बालकों को इस बात का ज्ञान है तो उन पर मॉडल के व्यवहार का गहरा और व्यापक प्रभाव दिखाई देता है और वे उसका अधिक से अधिक अनुकरण करते हैं।
मॉडलों की विशेषताओं के संबंध में जो अध्ययन किए गए हैं, उनके परिणामों का सार प्रस्तुत करते हुए बंदुरा व वॉल्टर्स ने लिखा है कि उन मॉडलों का अधिक तत्परता से अनुकरण किया जाता है जो पुरस्कार देते हैं, सम्मानपूर्ण होते हैं या फिर सुयोग्य होते हैं, जिनकी स्थिति जो होती है वो उच्च होती है और जिनको पुरस्कार देने के साधनों पर अधिकार होता है, बजाय उन मॉडलों के जिनमें इन गुणों का अभाव पाया जाता है। मॉडलों की विशेषताओं के संबंध में किए गए अध्ययनों से व्हाइट महोदय ने निष्कर्ष निकाला है कि यदि छात्र और शिक्षक में एकरूपता होती है तो छात्र शिक्षक के व्यवहार का स्वयं ही अनुकरण करना शुरू कर देता है और शिक्षक को इस बात की जानकारी भी नहीं हो पाती है। अतः कक्षा में सामाजिक अधिगम को सफल बनाने के लिए छात्र और शिक्षक में एकरूपता की स्थापना ही इसकी आधारभूत शर्त मानी जाती है। दोनों में एकरूपता स्थापित हो जाने के बाद शिक्षक द्वारा किसी प्रकार का प्रयास न किए जाने पर भी बालक उससे हर घड़ी हर समय कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। सामाजिक अधिगम के इस सिद्धांत को सभी शिक्षकों द्वारा स्वीकार किया गया है। व्हाइट महोदय ने इसके संबंध में कहा है कि सामाजिक अधिगम के इस सिद्धांत को सभी शिक्षकों द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है और वो है बालक कक्ष। बालक कक्षा में केवल बैठे हुए देखते हैं और सुनते हुए भी बहुत सी बातें सीख लेते हैं। वे शिक्षक और अन्य छात्रों के व्यवहार का अवलोकन करके भी कुछ ना कुछ सीखते हैं। अंत में लिंडग्रेन महोदय के शब्दों में हम कह सकते हैं कि मॉडल की सामाजिक विशेषताएँ निरीक्षणकर्ता जो छात्र होता है उसके आदर्श व्यवहार के अधिगम को प्रभावित कर सकती है, न केवल उन विशेषताओं को अपने व्यवहार में प्रकट करने की उनकी इच्छा को। फिर है सामाजिक अधिगम में सहायता देने वाला पांचवा जो प्रमुख कारक है वो है निरीक्षणकर्ता की विशेषताएँ। निरीक्षणकर्ता का प्रयोग छात्र के लिए किया गया है क्योंकि वह मॉडलों के व्यवहार का निरीक्षण करता है। कक्षा में अनेक छात्र होते हैं और सभी के गुणों या विशेषताओं में अंतर पाया जाता है। अतः यह आवश्यक है कि सभी छात्र शिक्षक के व्यवहार का समान रूप से अनुकरण करके समान मात्रा में सीखें। व्हाइट महोदय ने इसके संबंध में लिखा है कि कुछ व्यक्ति जो है वो दूसरों की अपेक्षा अनुकरणात्मक व्यवहार से ज़्यादा प्रभावित होते हैं। अनुकरणात्मक व्यवहार से कम या अधिक प्रभावित होने का प्रमुख कारण जो है वो छात्रों की विशेषताएँ हैं। विभिन्न विशेषताओं वाले छात्रों पर शिक्षक के व्यवहार का विभिन्न प्रकार का प्रभाव पड़ता है। इसके संबंध में Ross, Rosenson, Miller and Dollard महोदय ने अनेक मनोवैज्ञानिकों ने ये अध्ययन किए हैं। अपने अध्ययनों के परिणाम स्वरूप वे जिन निष्कर्षों पर पहुँचे हैं, उनको व्हाइट महोदय ने निम्नलिखित प्रकार से प्रकट किया है। पहला है, दूसरों पर कम निर्भर रहने वाले बालकों की तुलना में अधिक निर्भर रहने वाले बालक जो हैं, वो वयस्क और साथी मॉडल के व्यवहार से अधिक सरलता से प्रभावित होते हैं और अधिक आज्ञाकारी माने जाते हैं। दूसरा बिंदु है, अधिक निर्भर रहने वाले बालकों की तुलना में कम निर्भर रहने वाले बालक जो हैं वो ज़्यादा सीखते हैं। अगला बिंदु है, जिन बालकों में निर्भरता की आदत पड़ जाती है वे अपने व्यवहार की दूसरों से स्वीकृति चाहते हैं, उनके निकट रहना चाहते हैं और उनके ध्यान तथा सहायता के वो इच्छुक रहते हैं। अगला बिंदु है, निर्भरता के लिए माता पिता द्वारा पुरस्कृत किए जाने वाले बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति के लिए अधिक लालायित रहते हैं। अगला बिंदु है, प्रेम के अभिलाषी बालक शिक्षक से एकरूपता स्थापित करने और उसके व्यवहार का अनुकरण करने के लिए अधिक तत्पर रहते हैं। अगला बिंदु है, अयोग्य बालक जिनके कार्यों की बहुत कम प्रशंसा की जाती है, सफल मॉडल के व्यवहार का अत्यधिक वो अनुकरण करते हैं। बालक समझते हैं कि ऐसे मॉडल का अनुकरण करके वे भी सफल हो सकते हैं। अगला बिंदु है, उच्च कक्षाओं में बालकों की तुलना में निम्न कक्षाओं के जो बालक होते हैं वो सामाजिक स्वीकृति के प्रति अधिक प्रतिक्रिया करते हैं। सामाजिक स्वीकृति न मिलने पर भी वे अपने कार्यों को स्थगित कर देते हैं। अगला बिंदु है संवेगात्मक उत्तेजना। इस संवेगात्मक उद्देश्य उत्तेजना से रहित बालकों की तुलना में संवेगात्मक उत्तेजना से जो युक्त बालक हैं वो मॉडल के व्यवहार का अधिक और बार बार अनुकरण करते हुए देखे जाते हैं। अगला बिंदु है, पुरुषों किसी प्रबल रुचियां रखने वाले बालक अपने बलवान और शक्तिशाली पिता के व्यवहार का अनुकरण करते हैं। अगला बिंदु है, संवेगात्मक उत्तेजना से रहित बालकों की तुलना में संवेगात्मक उत्तेजना से युक्त बालक अधिक क्रियाशील होते हैं और वो अधिक सीखते हैं। व्हाइट महोदय ने अपने निष्कर्ष पर विशेष बल दिया है और व्हाइट महोदय का कहना है कि शिक्षकों को इस तथ्य को हृदयंगम कर लेना चाहिए कि जब बालक संवेगात्मक रूप से उत्तेजित या तनाव की दशा में होते हैं, तब उनके लिए सीखने का कार्य जो होता है वो अधिक सुविधाजनक हो जाता है। उदाहरण के रूप में हम देखें, जब बालक हो, जब बालक परीक्षा, अभिनय, वाद विवाद प्रतियोगिता, व्यायाम प्रदर्शन आदि में सफलता प्राप्त करने के उद्देश्य से चिंतित होकर तनाव की दशा को वो प्राप्त करता है, तब उनके सीखने की जो गति होती है वो बहुत ही तेज हो जाती है। अतः शिक्षकों को व्हाइट महोदय का प्रमुख परामर्श क्या है कि जब बालक संवेगात्मक रूप से उत्तेजित हो, तब शिक्षकों को न केवल उनके अधिक उत्तम सीखने का लाभ उठाना चाहिए, बल्कि शिक्षकों को स्वीकृत लक्ष्यों की ओर बालकों की संवेगात्मक प्रतिक्रियाओं को जागृत करने के लिए भी योजना बनाई, बनानी चाहिए। बालकों के संवेगों को जागृत करने में शिक्षक की रुचि से किसी को स्तंभित नहीं किया जा सकता। निरीक्षणकर्ता की विशेषताओं के संबंध में जो परीक्षण किए गए हैं उनसे सिद्ध हो गया है कि विभिन्न प्रकार की विशेषताएँ विभिन्न प्रकार के सामाजिक व्यवहार को वो प्रोत्साहित करती है। सामाजिक व्यवहार की इस विभिन्नता का बालकों के सामाजिक अधिगम से प्रत्यक्ष संबंध है। उदाहरण के रूप में हम कहें कि निर्भरता की कम या अधिक विशेषता रखने वाले बालकों के अधिगम में विभिन्नता देखने को मिलती है। इसी प्रकार संवेगात्मक रूप से उत्तेजित बालक शीघ्र ही और अधिक सीखते हैं। अतः शिक्षकों को बालकों की उन विशेषताओं के अनुसार शिक्षा का आयोजन करना चाहिए जो कक्षा में उनको शीघ्र और अधिक सामाजिक अधिगम में सहायता दे सके। अगला बिंदु है, अगला जो कारक है वो है प्रबलन। ये सामाजिक अधिगम में सहायता देने वाला छठा या अंतिम कारक है। कुछ मनोवैज्ञानिकों द्वारा इस शब्द का प्रयोग, कौन से शब्द का? प्रबलन शब्द का प्रयोग पुरस्कार के बजाय किया जाता है। इसका पुष्टिकरण लिंडग्रेन महोदय ने किया है। इन्होंने कहा कि प्रबलन शब्द वह शब्द है जिससे कुछ मनोवैज्ञानिक अधिगम का विवेचन करते हुए पुरस्कार शब्द से अधिक पसंद करते हैं।
बिग एंड हंट महोदय ने अपनी पुस्तक साइकोलॉजिकल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन में प्रबलन के लिए दो प्रमुख प्रकार बताए हैं। पहला है सकारात्मक प्रबलन। सकारात्मक प्रबलन में कोई उद्दीपक उपस्थित किया जाता है, जिसके फलस्वरूप बालक के व्यवहार का पुष्टिकरण होता है, जैसे कि शिक्षक की मुस्कान। तो शिक्षक की जो मुस्कान है वही क्या है? उद्दीपन है। तो ये तो सकारात्मक प्रबलन हुआ। नकारात्मक प्रबलन में क्या होता है? इसमें किसी उद्दीपक को हटा दिया जाता है, जिसके फलस्वरूप बालक के व्यवहार का पुष्टिकरण होता है। जैसे शिक्षकों की जो घुड़की है वो हटा दी जाए तो वो नकारात्मक प्रबलन है। कौन सा? घुड़की। सकारात्मक और नकारात्मक प्रबलन के संबंध में बी एफ स्किनर महोदय ने अपनी पुस्तक साइंस एंड ह्यूमन बिहेवियर में चेतावनी दी है कि सकारात्मक प्रबलन को सुखद और नकारात्मक प्रबलन को दुखद कभी भी नहीं समझा जाना चाहिए। अतः सकारात्मक और नकारात्मक प्रबलन को पुरस्कार और दंड का समानार्थी न माना जाकर दोनों को ही पुरस्कार माना जाता है। यहाँ सकारात्मक को पुरस्कार के रूप में प्रकट किया गया है और नकारात्मक प्रबलन को दंड के रूप में प्रकट किया गया है। मगर स्किनर ने कहा है कि दोनों को ही पुरस्कार माना जाए। इसके संबंध में बिंग व हंट महोदय ने लिखा है कि दंड की प्रक्रिया जो है वो प्रबलन की प्रक्रिया से मौलिक रूप से भिन्न होती है, जबकि प्रबलन की परिभाषा किसी प्रतिक्रिया को प्रबल बनाने के रूप में की जाती है। दंड एक ऐसी प्रक्रिया है जो प्रतिक्रिया को निर्बल बनाती है। प्रबलन के संबंध में स्लैक, रॉबसन, लिंडसले महोदय जैसे मनोवैज्ञानिक हैं, उन्होंने अपने अध्ययन किए हैं। अपने अध्ययनों के परिणाम स्वरूप वे जिन निष्कर्षों पर पहुँचे हैं उनको व्हाइट महोदय ने निम्नलिखित बिंदुओं में अंकित किया है। पहला बिंदु है, सकारात्मक प्रबलन कक्षा में विशेष रूप से सहायता देता है क्योंकि यह बालकों की प्रतिक्रियाओं को दृढ़ बनाता है। दूसरा बिंदु है, सकारात्मक प्रबलन शैक्षिक उद्देश्यों को आकर्षण प्रदान करके उनकी प्राप्ति में सहायता देता है। अगला बिंदु है, जो माताएँ अपने तीन से पाँच वर्ष तक के बच्चों को परिवार में उच्च स्थान प्राप्त करने के लिए उनकी प्रशंसा करती हैं या उनको पुरस्कृत करती हैं, वे विद्यालय में विभिन्न कार्यों में उच्च स्थान प्राप्त करने का भरसक प्रयास करते हैं।
अगला बिंदु है, जो माताएँ अपनी बालिकाओं को तीन वर्ष की आयु तक उनकी कुशलताओं के लिए पुरस्कृत करती हैं तो वे बालिकाएँ छः से दस वर्ष की आयु तक सामान्य शैक्षिक योग्यताओं में विशेष प्रगति व्यक्त करती हैं। अगला बिंदु है, छात्रों के कार्यों की तात्कालिक प्रशंसा उनकी कार्य करने की जो विद्या है उनको साधारणतः उत्तम बनाती हैं। उपयुक्त निष्कर्षों के आधार पर हम अंत में यही कह सकते हैं कि कक्षा में सामाजिक अधिगम को सफल बनाने के लिए शिक्षक द्वारा प्रबलन का अधिक से अधिक प्रयोग किया जाना चाहिए। अंत में व्हाइट महोदय ने परामर्श दिया है कि प्रत्येक शिक्षक को प्रबलनकर्ता के महत्व को स्वीकार करना चाहिए और उसके विशिष्ट कार्य की उसके विशिष्ट कार्य की विद्यालय आरंभ होने की पहली घंटे से लेकर पुस्तकों और दरवाजों के बंद होने के समय तक करना चाहिए। फिर अंत में हम उपसंहार के रूप में मतलब निष्कर्ष के रूप में देख लेते हैं कि सामाजिक अधिगम के उपयुक्त विवेचन से यह स्पष्ट हो जाता है कि कक्षा में इसका प्रयोग छात्रों के लिए अवर्णनीय अवर्णनीय रूप से हितकर माना जाता है। हमने इस संबंध में उन कारकों को पंक्तिबद्ध किया है जो कक्षा में सामाजिक अधिगम को प्रभावित करने में हमेशा सहायक सिद्ध हुए हैं। इन कारकों के अनुकरण, मॉडल की विशेषताओं, निरीक्षणकर्ताओं की विशेषताओं और प्रबलन को सामाजिक अधिगम के सब अध्ययनों से विशेष स्थान प्रदान किया गया है। इनमें से मॉडल और प्रबलन को सबसे अधिक महत्वपूर्ण घोषित करते हुए व्हाइट महोदय ने लिखा है कि कक्षा में सामाजिक अधिगम के प्रयोग से हमें ये आशा उत्पन्न हो जाती है कि अधिकांश व्यक्ति अपने व्यवहार संबंधी प्रतिमान, मॉडल या मॉडलों के व्यवहार द्वारा प्रदान किए जाने वाले उद्दीपन और प्रबलता के विभिन्न प्रतिमानों के फलस्वरूप अर्जित होते हैं। फिर ये इस चैप्टर से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नीचे दिए गए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।